प्रदिश अद्धाक्ष जी ने डाक्टर मदन मोहंजहा जी ने राष्ट्रिय जंता दल को कम से कम साथ सीटों पर लड़ने का संकेत दिया है राष्ट्रिय जंता दल की तरफ से इस पर कोई जवाब नहीं मिला है अभी तक हम लोग ने बाइट करके कोई तैट अमना नहीं किया है सीट पर हमारे पास जीतने लाइक उमिदवार है ऐसे 10 से 11 सीट पर हमारा बहुत मजबूत उमिदवार है बिहार में 24 सीटों पर MLC का चुनाव होना है जिसको लेकर अब फिक बार फिर से महागडबंदन में खीचा तान शुरू हो गई है एक तरफ जब कांगरेस कह रही है कि मुझे साथ सीटों पर चुनाव लड़ना है वहीं कहीं न कहीं अब जो राज़त है वो फिर से मन बना ली है कि उप चुनाव की तरह इस बार फिर से विधान परिस्द के चुनाव में कांगरेस को एक भी सीट नहीं दिया जाए हलाकि इसको लेकर कांगरेस के MLC है समीर सिंग उनका कहना है कि लालू परशादी आदव दोरा बोला गया था उन्होंने बयान भी दिया था और हम लोगों से बात करतेवे भी उन्हों ने कहा था कि इस बार हम लोग मिल कर चुनाव लड़ेंगे और साथ सीट की जो बाते कहीं जा रही है कि साट सीट कॉंगरेस को दिया जाएगा कुछ सीट जो है वो चिराग पासवान को देने के वे बात लालु यारवदरा कही गई थी जिसको लेकर समीर सिंग क्या कुछ कह रहे हैं पहले आप सुने देखे उप चुनाओ के बाद राष्टिय जनतादल के अध्यक्ष मानिय लालु प्रसाद जी ने असपस्ट रूप से यह बयान दिया था कि कांग्रेस हाई कमान से मेरी बातचित हो गई है और विधान परसद के चुनाओ में हम कांग्रेस को भी सीट देंगे और अपने कोटे से हम चिराग पासवान को भी सीट देंगे और महागटबंदन में हम लोग चुनाव लड़ेंगे ऐसी परिसिती में जब लालू जी का इस तरह का बयान आता है तो फिलहाल हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी ने डाक्टर मदन मोहंज हाजी ने राश्ट्रिय जनता दल को कम से कम साथ सीटों पर लड़ने का संकेत दिया ह और अभी तक राश्ट्य जनता दल की तरफ से इस पर कोई जवाब नहीं मिला है अभी तक हम लोग ने बैट करके कोई तय तमन्ना नहीं किया है ये लोग अभी प्रचार कर रहे हैं कि राश्ट्य जनता दल एक तरफा उमिदवार दे रही है तो हम इस संदर में आपको कहन चाहते हैं कि कोई भी दल अपने संभावित उमिदवार को ये संकेत दे सकती है कि जाके तुम चुनावी तयारी करो हम लोग भी अपने संभावित उमिदवार को जो लड़ने के लाइक मजबूत है उसको संकेत दे रहे हैं उसमें कोई तिकत नहीं है लेकिन जब सीटों का तालमेल हो जाएगा तो उसी सीटों पर हम लोग जो जिसके हिस्से में होगा वहां हम लोग नमंकन करेंगे कितने सीटों के आप लोग वे उम्मीद कर रहे हैं हम लोग तो जो लालू जी ने कहा था वो साथ सीट पर ही हम बात कर रहे हैं साथ सीट कांग्रेस को चाहिए और इससे कम हम लोग नहीं लड़ने की इक्षा रखते हैं चुकि साथ सीट पर हमारे पास जीतने लाइक उमिदवार है ऐसे 10 से 11 सीट पर हमारा बहुत मजबूत उमिदवार है इसमें कोई संदे नहीं लेकिन गठवंधन को कायम रखने के लि तो साफ तो पर आपने सुना कि आर जेडी के द्वारा कहा गया है कि कांग्रेस को साथ सीटों पर चुनाव लड़ना है मलसी का इसको लेकर तैयारियां जो है वो जोर सोर से शुरू हो गई है हाला कि समीर सिंगा कहना है कि अगर इसके बाद भी पलटती है राजद और हमें सीट नहीं देती है तो हम लोग फिर से जिस तरीके सोब चुनाव में हम लोग अलग होके चुनाव लड़े थे इस बार भी अलग होकर चुनाव लड़ेंगे और जिस तरीके से लालु प्रश झाल झाल